हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में Khana Khaya Kya. आज मैं आपके साथ एक बहुत सी आसान सी कम दूध में और बहुत ही ज़्यादा tasty लगने वाली चाय की रेसिपी शेयर करने वाला हूँ। ये चाय बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ हम इस चाय को बना सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि हम कम दूध में भी इस चाय को बहुत ही ज़्यादा tasty बना सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें सबसे पहले अपना एक सॉस पैन लेना है, उसमें बहुत थोड़ा सा हमें पानी लेना है। अब इस पानी में हम क्या करेंगे, करीब डेढ़ से दो चम्मच हम इसमें चाय पत्ती डालेंगे। चाय पत्ती जो है वो बहुत अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। मैं जो चाय यहाँ इस्तेमाल कर रहा हूँ वो मोटवानी चाय है और ये चाय पत्ती आपको आम तौर पे कहीं भी मिल जाएगी। अब इसमें एक से डेढ़ चम्मच जो है वो चीनी हम मिलाएँगे। यहाँ पे हम एक से दो लोगों के लिए चाय बना रहे हैं। अब हम इसमें छोटे-छोटे टुकड़े जो हैं अदरक के वो कट करके इसमें डाल देंगे। आपको इसमें कूट के डालने की ज़रूरत नहीं है, बस सिंपल आप कट करके डाल दीजिए। एक लौंग को आप अपने हाथों से क्रश करके उस लौंग को भी आप इसमें डाल दीजिए। अभी आपको ये जो अपना सॉस पैन है इसको भी गैस पे नहीं रखना है, आप इसको हल्के से इसको चला लीजिए जिससे कि चाय पत्ती का जो रंग है, जो उसका टेस्ट है वो थोड़ा सा पानी में आ जाए। अब हम इस सॉस पैन को क्या करेंगे, अपने गैस पे रख देंगे और गैस को हम ऑन कर लेंगे। अब आप इस गैस को बिल्कुल कम आंच पे रख के जो है आप इसको धीरे-धीरे पकने दीजिए। जब चाय पत्ती जो है पानी में अच्छे से पक जाएगी, देखिए मैंने इस तरह से इसको पका लिया है, अभी इसने अपना अच्छे से कलर छोड़ दिया, टेस्ट भी छोड़ दिया है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, आधा गिलास दूध हम जो है इसके अंदर डाल देंगे। और देखिए जब हम इसमें दूध डालेंगे तो किस तरह से इसका कलर आएगा, देखिए कितना प्यारा इसका कलर आ रहा है। अब इसमें दूध डालने के बाद आपको क्या करना है, इसे बिल्कुल धीमी आंच पे, बिल्कुल अपने गैस का जो आपका, अ, बटन है उसको बिल्कुल स्लो कर दीजिए, बिल्कुल गैस अपनी धीमी कर दीजिए और इसको थोड़ी देर पकने दीजिए। जब गैस धीमी होगी, ये धीमी धीमी आंच पे बनेगी तो यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा tasty बनेगी। देखिए हमारी चाय में धीमी आंच पे एक बॉईल आ गया इसमें। अब हमारी चाय जो है उसमें ये जो बॉईल आ गया है, इसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम अपनी गैस को यहाँ पे बंद कर देंगे। अपनी गैस को बंद करने के बाद हम क्या करेंगे, इस चाय को हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रहने देंगे जिससे जो चाय पत्ती का जो टेस्ट है वो चाय में आ जाए। और देखिए ये हमारी चाय बन के तैयार हो गई है। ये बहुत ही ज़्यादा आसान, बहुत ही ज़्यादा tasty और बहुत ही ज़्यादा च-, आ, ऐसी चाय है जो पीने में आपको मज़ा आएगा। ऐसी ही रेसिपी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारी वीडियो को लाइक करिए। तब तक मैं आपसे पूछता रहूँगा खाने में क्या खाया।